करेंगे दोनों का कंपारिजन अच्छा इन दोनों का कंपारिजन हो सकता है बिल्कुल हो सकता है बिल्कुल सकता है यह लगो बिल्कुल को बिल्कुल करता है अब हम लोग जब भी इसी प्रैंड के साथ खे भी को होना इसी ब्रैंड कि उसबटती है और बहुत साहर इंपोर्ट एक भी ख्यांड के साथ हम लोग जब भी किसी ब्रैंड के साथ किसी ब्रैंड को compare करते हैं तब पहले देखता है उसका taste को जिगां ये बहुत subjective है man to man भड़ी करता है किसी को smooth taste पसंद है किसी को okie taste और मेरे पास दोनों ही है मतलब smooth भी है और okie भी है चलो दोनों को आज करता है compare और देखते हैं दोनों में से जीता कौन है तो चलिए आगे बरते हैं तो वीडियो के शुरूबात में मैं पहले ही बोलूँगा कि jimison जो है यह Ireland का whisky है इसलिए इसको कहा जाता है Irish whisky one of the largest selling Irish whisky है यह brand और all across world में यह brand आपको as an Irish whisky मिल जाएगा और यह रहा jack daniel उसकी jack daniel एक American whisky है हम लोग सब जानते है American whisky होकर भी इसको bourbon whisky नहीं कहा जाता है usually हम लोग जो जानते है American whisky बहुत famous है bourbon whisky के लिए बट jack daniel हमेशा पसंद करता है उसको सब Tennessee बोलकर पूला है तो इसलिए इसमें लिखा है बड़ा बड़ा अक्षरों में Tennessee whisky क्यूँ इसका एक सबसे बड़ा reason है कि यह जो whisky है यह bourbon का criteria को apply तो करता है बट लास्ट में एक add-on भी करता है अपना whisky में वह है maple charcoal free tradition और उसके कारण इसको कहा जाता है तैनिसी whisky और ऐसे भी यह whisky बनता है लुंच बड़ा तैनिसी में तो इसलिए उस region का नाम करन से यह नाम रखा गया है तो बर्बन whisky होकर भी यह बर्बन whisky नहीं है तैनिसी whisky है अब मैं आप से discuss करता हूं कि दोनों product म में क्या क्या ingredients को इस्तिमाल किया गया है अगर मैं iris whisky मतलब jemison whisky का बात करूं तो इसमें malted barley, unmalted barley and regular grain whisky को इस्तिमाल किया गया है और इसका सबसे बड़ा कारण बहुत है जिसका वीडियो में बिस्तार से बनाए हूं i button में क्लिक होड़ा जाके देख लीजिए बहुत अ 20% rye है और इस तीनों का combination से इस brand को बनाया गया है तो यह थोड़ा इसलिए sweet किसम का whisky है क्योंकि कौन sweet होता है और ज्यादा alcohol मिलता है कौन से तो यह थोड़ा सा high proof और sweet nature whisky है jemison and jack daniel दोनों ही unpeated whisky है मतलब Scotland में जो whisky को बनाने के लिए peat को इस्तिमाल करते हैं यहां पर दोनों brand में peat को इस्तिमाल नहीं किया जाता है इसलिए यह whisky बिलकुल smoky whisky नहीं है अगर whisky making process का बात करो तो jemison whisky को pot still method से बनाया जाता है एक traditional method that produce heavy alcoholic beverage with strong characteristic like aroma and body whereas jack daniel को patent still method से बनाया जाता है जिस जो actually एक industrial process है जहां से high proof alcohol को achieve किया जाता है उस process के अपलाय करते हैं jemison whisky जो है यह triple distilled whisky है friends इस whisky को तीन times distilled किया जाता है इसका कारण है कि यह id swisky का rules है और इसको follow करना जरूरी है id swisky आप अगर बनाना चाहते हो तो friends अगर scotch whisky करत तरफ देखूं तो वहाँ पर two time mostly distilled होता है और अगर मैं jack daniel के साथ compare करूं तो jack daniel one time distilled होता है ना कि two time ना कि three times तो distillation की मामले में jemison काफी आगे है अगर aging का बात करूं तो jemison whisky को age किया जाता है bourbon barrels में sherry birds में और port barrels में यह तीनों का combination है jemison whisky और उसके कारण आपको एक मिलता है super millow whisky with lot of characters and spiciness और अगर jack daniel का बात करूं तो jack daniel को हमेशा fresh american white oak charred oak barrel में mature किया जाता है कम से कम एक साल दो साल या तीन साल कभी भी कुछ भी हो सकता है यह depend करता है master blender के उपर वो कितना साल तक उसको age करेगा और उससे सब से उसको ले ले लेता है दोनों का अगर प्राइस का बात करूं तो वेस्ट बिंगल में जिमिसंग का प्राइस है 3030 रूपीज और jack daniel का प्राइस है 4980 रूपीज ओनली काफी हाइक हो चुका है रिसेंटली वेस्ट बिंगल में अलकॉल का प्राइस आपका स्टेट में अलग हो सकते हैं एक बाद देख लिजिएगा दोनों विस्की का अन्बॉक्सिंग मैं कर चुका हूं और उसमें मैं डीटेल से बताया हूं कि दोनों विस्की का क्वालिटी खासियत सब कुछ तो आ अनौसमेंट की कौन जीता और कौन हरा तो मैं पहले जेमसं को लेना पसंद करूंगा तो चलिए जो जेमसं को पूर करते हैं कि अग्यों कि बहुत लाइट कलर विस्की है बहुत लाइट एंड यह जो ग्रीन बॉटल है इसलिए शायद दिया जाता है हलाकि लाइट है फिर भी मैं बोलूंगा कि इसमें आर्टिफिशल कलर 150 को यूज़ किया गया है तो चलिए नोस करते हैं अग्यों कि वॉन्डफुल फ्रोडल नोट मिलता है तोस्टेट उट नोट मिल रहा है मुझे लिट्ल बिट ऑफ वनीला स्मूद स्विटनेस का हैसास साथ में मैं बोलूंगा कि थोड़ा सब फ्रुटी भी मुझे लग रहा है कहीं न कहीं मुझे थोड़ा सब मर्मलेट का नोट भी मिल रहे हैं पैलेट में कि अग्यों कि अग्यों कि फैंटास्टिक बहुत स्मूध विस्की है जे मिशन सबसे ज्यादा फेमस है इसका स्मूधनेस के लिए तो बहुत स्मूध विस्की है टोस्टेट उट्स का एगिन बहुत अच्छा नोट्स आ रहा है बनीला काफी हद तक है फ्रूरल नोट में अगर मैं स्पेशिविकली कुछ फ्लावर का बाद बोलू तो मुझे याद नहीं आ रहा है बड्समाओ काफी फ्लोडल विस्की है फुटी विस्की है जी है फीग जो कर जो टेस्ट हए वो मुझे मिल रहा है थोड़ा सा नटी भी लग रहा है काफी नटी है and fnally मुझे श फ्रेंट्स बहुत अच्छा विष्की है फिनिश का अगर बात बोलू तो डेफिनेटली एक स्मूध विष्की है साथ में लॉंग फिनिश के साथ यह कम्प्लीट होता है क्रेंट फाइनिली स्मूध एंड स्पाइसी नो डटाउट बहुत अच्छा विष्की चलिए अविज्यैक देनिल को पूर करता है और ज्यैक जनिल जो है मेरा विष्की है तो चलिए पूर करते है ठ्वरबसाट कि ए जैकदेनिल का कलर ऐसल गैसलेंसं वहत्त ही डाक है मैं बुलूँगा कि इसका जो कलर है बल्टिक अंबर कलर है बट जान लीजिए कि इसमें कोई आर्टिफिशियल कलर और फ्लेवर को नहीं मिला गया है तो यह बहुत बड़ा एडबांटेज है तो आपको जो भी मिलेगा बहुत जेन्मिन मिलेगा चलिए नोस करते हैं अगें एक स्मूद विस्की काफी फ्लोरल है फ्रूटी काइंड विस्की साथ में लॉडव वूड़ी नोट्स वांडर्फुल वनीला बहुत वनीला का नोट्स मिलता है लिटल बिट बटर स्कॉच का नोट्स मुझे मिल रहा है लॉट्स ओप केरामल एंड ओकी नोट्स बहुत बहतरी नोट्स मुझे मिला चलिए अभी थोड़ा पैलेट में लिए कब से बताते हैं कि अगें यह बहुत स्मूध विस्की है एस कंपेट टू जमेशन यह थोड़ा सा पीछह मैं बोलूंगा कि जमेशन मुझे बहुत ज्यादा स्मूध लगा है आए स्मूध विस्की सात में लट्स ऑगनीर माउथ में बहुत अच्छा को टिंग कर रहा वहला बॉड़ी विस्की बहुत अच्छा को टीम यह मिन अल पैलख काफे भी चुका है मैं लॉट्स ऑथस्तंस कर सकता हूं सात में केरमिल नोट्स और थोड़ा सा उड़ी एंड नटी फ्लिवर भी आ रहा है एज लाइक जैमिशन मैं बोलूंगा अल्मोस्ट जैसा केस्ट है बट जैमिशन से काफी स्वीट है बहुत स्वीट लग रहा है यह वसकी तो सो और टेस्ट करता हूं बहुत ही ओम है एंड बहुत स्मूध बिट स्पाइसी भी लग रहा है थोड़ा सा पट उतना नहीं आज लाइक जैमिशन थोड़ा सा कम लग रहा है मोर चॉकलेटी मुझे लग रहा है यह विसकी तो यह है इसका टेस्ट प्रॉपाइलर फिनिश का बात करूं तो बहुत ही एलिगेंट है जेंटल एंड बहुत स्मूध विसकी है तो फ्रेंट्स दोनों का कंपरेशन करने के बाद फाइनल जो कंक्लूशन है इसमें मैं मेरा अपना पसंदिदा ब्रैंड जैक देनियल को रखूंगा यह कोई जबर्दस्ती नहीं यह मेरा पसंदिदा ब्रैंड है इ कोई भी चीज को पसंद करता हूं तो एस कंपेट टू जेविसन मुझे जैक देनल अच्छा लगा विकॉस ऑफ स्वीट विसकी अगर आपका राय मेरे राय से नहीं मिलता है तो आपका राय क्या है वो कमेंट बॉक्स में मिल्कुल लिखेगा मैं उत्तर भी दूंगा अग बिर्ण धियू टादा